हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel success in life पर। तो दोस्तों 22 दिसंबर को आपका जो है 50 बाय इक्कीस TGT ENGLISH MALE का जो है रिजल्ट आया था और आज आपका जो है आज की डेट में जो है 22 मार्च की डेट में जो है आपका जो है यहाँ पर फर्स्ट recall notice जो है वह DSSB के द्वारा रिलीज़ कर दिया गया है। तो एक बार उस पर भी नज़र डाल लेते हैं। ये है आपका आज की डेट में रिलीज़ किया हुआ फर्स्ट recall notice, जिसमें करीब करीब एक सौ उनतालीस के करीब, 140 के करीब कैंडिडेट्स के जो है यहाँ पर नाम आए हैं और 23 पेज का यह ऑर्डर है। देख सकते हैं कि एक सौ उनतालीस कैंडिडेट्स जो हैं यहाँ पर उनका नाम आया है इस लिस्ट में, जिनसे जो है डेफिशिएंसी देखी गई है जिनके डॉक्यूमेंट्स में। तो इन सभी को जो है दोबारा से जो है अपने डॉक्यूमेंट्स अपलोड करनी है, करने हैं, जो भी इनके आगे के कॉलम में, इस वाले कॉलम में लिखे हुए हैं। तो अभी जो टाइम दिया गया है इन सभी को वह देख सकते हैं, वह 23 मार्च से लेकर यहाँ पर 1 अप्रैल तक का जो है वह टाइम दिया गया है कि वे लोग अपने जो है डॉक्यूमेंट्स को, डेफिशिएंट डॉक्यूमेंट्स को यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं। अभी एक recall notice और आएगा जिसको जो है सेकंड recall notice और final recall notice के तौर पर जो है देखा जाएगा। तो इन एक सौ उनतालीस में से ही कैंडिडेट्स जो है निकल कर आने हैं सेकंड recall notice में। बहुत बार ऐसा भी देखा जाता है जिनके नाम जो है फर्स्ट recall notice में नहीं आ पाते हैं, उनको जो है दोबारा से मौका दिया जाता है और उनके लिए वह फर्स्ट recall notice माना जाता है। तो यहाँ पर अभी 1 अप्रैल तक डॉक्यूमेंट्स अपलोड होंगे और लगभग लगभग इस सब में और एक महीने का समय जो है देखा जा सकता है सेकंड recall notice आने में। लगभग लगभग कम से कम 20 से 25 दिन तो मानकर ही चलिए कि यहाँ पर और देखने को मिल सकते हैं सेकंड recall notice आने में। वहीं बात करें आपके FINAL RESULT के, तो पूरा अप्रैल तो आप ये मान लीजिए आपका सेकंड recall notice के इंतज़ार में ही लग जाएगा। और और साथ ही साथ आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि जो आपका जून का सेकंड या फिर थर्ड वीक आएगा, उसमें आप सोच सकते हैं कि उस टाइम पे आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि अब आपका जो FINAL RESULT है, फाइनल मेरिट लिस्ट है या फिर मेन रिजल्ट है, वह आपको देखने को मिल सकता है जून के सेकंड या फिर थर्ड वीक के बाद। ठीक है, तो यहाँ पर इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे आपसे, धन्यवाद।